नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि राष्ट्र भारत के Bismarck या लौह पुरुष या जिसको हम श्री वल्लभ भाई पटेल जी कहते हैं, उनकी एक सौ अड़तालीसवीं जयंती मना रहा है, जिसको हम एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा सरदार पटेल को जब संबोधित किया गया, बताया गया, तो उन्होंने अपने उप सचिव आर्थर हेंडरसन को जब कोई कहा करते थे मतलब पटेल जी के विषय में, तो यही कहते थे कि वो भारत के Bismarck हैं। और उनके मृत्यु पर माउंटबेटन ने यही कहा था कि वर्षों से आप भारत में एक शक्तिशाली स्तंभ की भांति विराजमान हैं। मुझे नहीं लगता कि एक बार आपने अपना मन बना लिया तो देश में कोई भी आपके विरुद्ध खड़ा होने की हिम्मत कर सकता है। ये सब थे। हम सभी जानते हैं कि भारत के एकीकरण में आपका बहुत बड़ा योगदान रहा। अगर शायद या लौह पुरुष न होते तो भारत का एकीकरण कोई कर भी न पाता। और जिन जिन जगहों पर सरदार जी ने हाथ नहीं लगाया, वहाँ मामला गड़बड़ ही हो गया। उसमें कश्मीर एक बहुत प्रमुख रियासत थी, जिसको नेहरू जी ने विशेष पावर से अपने पास रख लिया था। सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर कि एक ऐसा व्यक्ति जिसको केवल कराची अधिवेशन में, कब हुआ था कराची अधिवेशन? 20 जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतालीस को। कराची में अधिवेशन नहीं हुआ था, बल्कि एक सदस्यों की, अंतरिम सदस्यों की एक मीटिंग बुलाई गई थी।
और उसमें डिसाइड किया जाना था कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। गांधी जी ने रखा है प्रस्ताव कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। तो कहा यह गया कि ऐसा करो, प्राइम मिनिस्टर की बात मत करो। लोगों ने बता, कहा, उसमें अंतरिम के सदस्यों ने कहा कहा कि प्राइम मिनिस्टर की बात मत करो, अध्यक्ष चुनो और जो अध्यक्ष बन जाए वहीं प्रधानमंत्री बन जाएगा। तो फिर सवाल ये पैदा हुआ, अध्यक्ष में वोट कौन डालेगा? तो कहा जो हमारे कांग्रेस के जो प्रांतों के अध्यक्ष हैं, वहीं वोट डाल देंगे। उन दिनों में भारत में पंद्रह प्रांत हुआ करते थे, तो पंद्रह प्रांतों के अध्यक्ष वोट डाले। इनमें से तेरह वोट सरदार पटेल को पड़े और दो वोट नेहरू जी को पड़ा, मिला था। नेचुरल बात है, अध्यक्ष उस समय कौन चुन लिया गया? पटेल जी। लेकिन प्राइम मिनिस्टर कौन बन गया? प्राइम मिनिस्टर बना दो वोट पाने वाले वाला नेहरू जी या दो वोट पाने वाले नेहरू जी। थोड़ा सम्मान प्रकट कर देते हैं, अच्छा रहेगा। मैं आज स्वामी शिवानंद जी का एक लेक्चर सुन, सुन रहा था। नाइनटीन ऑफ अगस्त 2023 का यह भाषण था। स्वामी शिवानंद जी एक बहुत बड़े आर्य समाजी वक्ता है, तो उनका भाषण सुन रहा था, उसमें कई बातें निकल करके आई। मैं क्षमा भी चाहूँगा, आज इसका जिक्र इसलिए हमें करना पड़ रहा है क्योंकि भविष्य को अगर हमें देखना है तो इस बात को समझना ही पड़ेगा, अन्यथा हम अपने भविष्य में फिर गड़बड़ियां करेंगे। और ये हम अपने जो भी हमें सुने उनसे मैं उम्मीद करूंगा कि भविष्य में इस बात का कहीं भी ध्यान रखें। सरदार पटेल जी को श्रद्धांजलि, विनम्र श्रद्धांजलि, उनके योगदान को कहीं से भी नकारा नहीं जा सकता, कहीं से कम नहीं किया जा सकता। अंतिम क्षण तक उन्होंने अपने देश की सेवा किया और इतनी सेवा किया जिसका किसी भारतीय के पास कोई शब्द नहीं है उसको कहने का। भारतीय नहीं, इवन हम अगर हम विदेशियों की भी बात करें तो भी उनके मुंह से सरदार पटेल के लिए प्रशंसा ही निकलेगा। लेकिन कभी-कभी भावावेश में आकर के या क्या परिस्थितियां थी ये भी मैं नहीं जानता हूं, लेकिन इसको जिक्र करना जरूरी है आज के दिन। आप लोग समझिए और सुनिए। भावावेश में आकर के मैं तो यही मानता हूं, अगर कोई आप निर्णय गलत ले लेते हैं तो उसका खामियाजा किसी दूसरे को उठाना पड़ता है।
ऐसे ही एक गलती की ज़िक्र मैं करना चाहूँगा। हमारा उद्देश्य नहीं है कि हम पटेल जी को कहीं से कमतर आंक रहे हैं। मैं पुनः एक बार कह देना चाहता हूँ, पटेल जी शायद या न होते तो भारत का ये नक्शा न होता। पटेल जी अगर न होते तो भारत की ये दिशा ही न होती, भारत दिशाहीन हो जाता। क्योंकि नेहरू जैसे लोगों के हाथ में जो कमान थी उनको संभालने का काम पटेल जी ही कर सकते थे, नकेल कसने का काम। गांधी जैसे व्यक्ति को भी संभालने का काम पटेल जी ही कर सकते थे और किया भी उन्होंने कई जगहों पर। लेकिन गड़बड़ी उन्होंने सिर्फ एक ही कर दिया। आज उनका जन्मदिवस है, मैं क्षमा चाहूँगा कि मैं यहाँ गड़बड़ी की बात कर रहा हूँ। असल में हुआ है कि जब ये निर्णय आ गया कि तेरह लोगों ने पटेल जी को चुना और दो लोगों ने नेहरू जी को चुना, तो नेहरू जी ने तो सोचा कि हमारा तो पीएम बनने से रहा, अब मैं तो पीएम बनने से रहा। तो गांधी जी के पास गए और गुस्से में बोले, रात को आधी रात के वक्त बोले कि नेहरू गांधी जी आपने तो कहा था मैं प्राइम मिनिस्टर बना दूंगा आपको, और आप तो प्राइम मिनिस्टर बना नहीं पाए, प्राइम मिनिस्टर तो पटेल जी होंगे। अब अगर आप हमें प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाओगे तो मैं कांग्रेस को तीन भागों में बांट दूंगा और फिर अंग्रेज किसको सत्ता देंगे, कौन सी कांग्रेस को सत्ता में देंगे, मामला फिर गड़बड़ हो जाएगा। गांधी जी का दिमाग खटक गया और खटक गया तो उन्होंने ये कहा कि भाई फिर क्या करें, तो कहा प्राइम मिनिस्टर हमें ही बनाओ, नहीं तो मैं तीन भागों में डिवाइड करूंगा। बात आई गई, गांधी जी ने सोचा, फिर रात को एक बजे लेटर लिखा सरदार जी को। इस बात का जिक्र कहाँ है मैं ये भी बता दे रहा हूँ। इस बात का जिक्र है, महात्मा गांधी के एक शिष्य थे प्यारेलाल, उन्होंने चार खंडों में एक किताब लिखी महात्मा गांधी पर, जिसका नाम है पूर्णाहुति। उसी में है, उसके तीसरे खंड में शिवानंद जी का भाषण भी आप लोग सुन सकते हैं, उन्होंने जिक्र किया है। तो रात को एक बजे सरदार जी ने चिट्ठी लिखी, तो गांधी जी ने चिट्ठी लिखी सरदार जी को, और सी राजगोपालाचारी को बुलाया, उनके हाथों पहुंचवाया चिट्ठी। चिट्ठी में गांधी जी ने पहले पटेल जी की बड़ी प्रशंसा किया, फिर ये कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरी बात को, ये चिट्ठी का जिक्र है उसमें, मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरी बात को टालेंगे नहीं, न कभी आज तक टाला है, तो ये भी बात हमारी टालेंगे नहीं आप।
और मैं चाहता हूँ कि नेहरू जी को प्राइम मिनिस्टर बनने दो। आदि आदि बातें लिख करके लास्ट में एंड किया। चिट्ठी थोड़ी लंबी थी। पटेल जी ने पढ़ा लेटर को रात के ही वक्त और उत्तर लिख दिया उठा करके। कहा, अगर आप मुझ पर इतना भरोसा करते हैं तो मैं आपकी बातों को काटूँगा नहीं, अब मैं पीछे हट जाता हूँ। नेहरू जी को अध्यक्ष बना दिया गया। अब इसको एक महान त्याग माना जाता है। हालाँकि ये अब महान त्याग है कि नहीं है, अगर हम शिवानंद जी के शब्दों में कहें तो उनका तो यही कहना था कि क्या ये उनका महान त्याग था। ये भावावेश में लिया गया निर्णय था, भावनाओं में बहकर के लिया गया निर्णय था, और जिसकी वजह से देश को बहुत नुकसान उठाना पड़ा, विभाजन से लेकर के हिंदुओं की मारकाट तक। यहाँ पर शिवानंद जी ने एक उदाहरण भी सुनाया कि मैं एक संन्यासी हूँ। शिवानंद जी ने कहा कि मैं एक संन्यासी हूँ, मुझे देश दुनिया से कोई मतलब नहीं है। अगर कोई कसाई हमारे पास आकर कहे, और मेरी एक गौशाला चलती है और उसमें गायें हैं, अच्छी खासी गायें हैं, अगर कोई कसाई हमारे पास आकर कहे कि आप तो संन्यासी हैं, आपको देश दुनिया से क्या मतलब है, आप इन गायों का क्या करेंगे, ऐसा करिए गाय हमें दे दीजिए। तो शिवानंद जी कहा कि क्या आप, क्या हम उन गायों को उस कसाई को दे देंगे? कदाप नहीं देंगे, क्योंकि मैं रिजल्ट जानता हूँ। इसी तरह से पटेल जी को ये रिजल्ट मालूम था कि नेहरू अच्छा आदमी नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने नेहरू के हाथ सत्ता सौंप दी और इस गलती का खामियाजा हिंदुओं को भुगतना पड़ा, हिंदुस्तान के लोगों को भुगतना पड़ा, बहुत जबरदस्त। हिंदुओं तो नहीं कहना चाहूंगा, हिंदुस्तान के लोगों को। अब इसका क्या रिजल्ट रहा ये तो आप लोग स्वयं ही अनुमान लगा सकते हो। और इस मैं शॉर्ट में कहानी सुनाने की कोशिश किया हूं। अब इस कहानी को से आप लोग क्या निष्कर्ष निकालते हैं तो आप श्रोताओं पर है। निसंदेह पटेल जी एक महान व्यक्ति थे। पटेल जी की वजह से भारत यूनाइट हुआ। पटेल जी ने भारत को एक दिशा दी, लेकिन उनके एक छोटे से निर्णय, गलत निर्णय ने भारत को जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया और भारत उन कसाईयों के हाथ में चला गया जिन्होंने अपनी अय्यासी में सब कुछ झोंक दिया देश को। पता नहीं कितने महान लोगों की बलि हो गई, पता नहीं कितने व्यक्तियों की बलि हो गई, फिर भी दे दी हमें आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल रहा। साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, आदि बातें कही गई। शायद या पटेल जी प्राइम मिनिस्टर होते तो ये बातें न होती। आप इस तथ्य पर विचार जरूर करिएगा। आइए हम लोग एक बार पुनः अपने इस परम प्रिय तेजस्वी नेता को, राष्ट्रपुत्र को प्रणाम करें, श्रद्धांजलि दें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। नमस्कार।